मध्य प्रदेश के जो गृहमंत्री हैं Narottam Mishra हर बार आते हैं और खुलकर मुखर होते हैं और अपनी प्रतिक्रिया रखते हैं सरकार की तरफ से भी और अपनी भी। तो Narottam Mishra का क्या कुछ कहना है इस पूरे मामले को लेकर, आपको सुनवाते हैं।
अभी तो चुनाव में समय है, लेकिन कांग्रेस आज से ही चुनावी शंखनाद करने जा रही है। प्रियंका जी हैं, नर्मदा पूजन से इसकी शुरुआत करेंगी आज।
देखिए, प्रियंका जी जब चुनाव आता है, दोनों भाई बहन चुनावी हिंदू हैं। यूपी चुनाव आया तो गंगा जी में डुबकी लगाई, एमपी का चुनाव आ गया तो नर्मदा जी पे पहुँच गई। चुनाव पे ही इनको क्यों याद आती है इसकी? जनता अब समझदार हो गई है। और प्रियंका जी, आप जिनके साथ मंच शेयर करने वाले हैं ना, इनकी महिलाओं के बारे में क्या राय है इसके बारे में भी आप स्पष्ट करो। जो महिला को आइटम कहते हैं या टंचमाल कहते हैं, उनके साथ आप मंच शेयर कर रहे हो, ये प्रदेश देख रहा है।
सर, लेकिन इस पूरे चुनावी अभियान में कांग्रेस एक हिंदुत्व की छाप के साथ दिख रही है। यहाँ पे आज गदा के साथ स्वागत होगा प्रियंका गांधी जी का। कमलनाथ जी यहाँ सुंदरकांड में भी जा रहे हैं, माथे पे त्रिपुंड भी लग रहा है।
ये जा सब चुनाव पे ही रहे ना। प्रियंका जी पांच साल में याद नहीं आई उनको नर्मदा मैया की। इनको भी अब जो जा रहे हैं और गदा भेंट कर रहे हैं या गदा लगा रहे हैं, वो अब चुनाव पे ही लगा रहे हैं ना। ये मैंने बताया कि मध्य प्रदेश की जनता बहुत समझदार है, इस भ्रम में आने वाली नहीं है अब वो। ये किस तरह से, अच्छा वो जो बच्ची की नर्मदा जी पे जा रही हैं और जिस बच्ची की हत्या हुई जबलपुर में, क्या उसके यहाँ जाएँगी? क्या नहीं जाएँगी, क्योंकि तुष्टिकरण की राजनीति करती हैं। मारने वाला कौन है इस कारण से नहीं जाएँगे।
धन्यवाद बात करने के लिए थे मध्य प्रदेश के गृहमंत्री डॉक्टर Narottam Mishra, जिन्होंने प्रियंका गांधी के मध्य प्रदेश दौरे पर उनसे सवाल पूछे हैं और खासतौर से हमला किया है कांग्रेस के हिंदुवादी चेहरे को लेकर कि आखिरकार चुनाव में ही उन्हें ये तमाम चीजें याद क्यों आती है। रवीश पाल सिंह, भोपाल, आज तक।